नमस्कार, जेसीईआरटी के डीजी स्कूल में आपका स्वागत है। आज की कक्षा में हम वर्ग पांच के गणित के पाठ भार यानी वेट की चर्चा करेंगे। हम लोगों को कई बार यह जानना होता है कि दो वस्तुओं में कौन सी वस्तु ज्यादा भारी है, कौन सी कम है। सिर्फ देखकर हम लोग शायद ये पता नहीं कर पाते हैं, तो इसे हमें आ, क्या करना होता है, वजन करना होता है। और इस वजन करने के लिए हम लोग क्या प्रयोग करते हैं, हम लोग आ, इस तरह के तराजू का प्रयोग करते हैं। साथ ही ये बताएंगे कि आ, आजकल बहुत तरह तरह के तराजू आए हुए हैं, इलेक्ट्रॉनिक तराजू हैं, बहुत सारे तराजू हैं। हम लोग यह जानने के लिए कि इन दोनों में कौन ज़्यादा भारी है, आलू और प्याज में, हम लोग एक पलड़े में आलू को डालते हैं और दूसरे पलड़े में प्याज को। तो स्पष्ट रूप से हमें पता अब चल रहा है कि यह प्याज ज़्यादा भारी है, यानी मात्रा में यह प्याज ज़्यादा है। वस्तुओं को वजन करने के लिए एक इकाई की जरूरत होती है और वह इकाई है हमारे ग्राम। लेकिन कई तरह की वस्तुएं हमारे पास होती हैं, कुछ के लिए बहुत छोटी इकाई की जरूरत होती है, कुछ के लिए कुछ बड़ी इकाई की जरूरत होती है। तो हम बड़ी-बड़ी चीजें ग्राम में तौलेंगे तो थोड़ा दिक्कत होगा, और छोटी वस्तुओं को भी ग्राम में करेंगे, बिल्कुल छोटी जैसे दवाइयां वगैरह, तो भी दिक्कत होगा। तो इसलिए आ, हम लोग ग्राम के कुछ गुणज बनाए गए हैं। आ, एक डेकाग्राम बराबर दस ग्राम, सौ ग्राम एक हेक्टो हेक्टोग्राम बराबर सौ ग्राम, एक किलोग्राम बराबर एक हजार ग्राम, और ग्राम का दसवां हिस्सा इसे कहते हैं डेसीग्राम। ग्राम के सौवें हिस्से को हम कहते हैं सेंटीग्राम, और ग्राम के हजारवें हिस्से को हम कहते हैं मिलीग्राम। तो ये संबंध है हमारे विभिन्न इकाइयों में, ग्राम के विभिन्न गुणजों में।
वस्तुओं का वजन मापने के लिए हम लोग तराजू के में बाट का प्रयोग करते हैं। जैसे हमारे पास कुछ बाट हैं अभी, ये है एक किलो, ये है 500 ग्राम, ये है 200 ग्राम और ये है 100 ग्राम। अगर हमें एक किलो किसी वस्तु का एक किलो वजन करना है तो इस एक किलो का हम प्रयोग करेंगे। और अगर दो किलो का वजन करना है तो ऐसे ऐसे कितने बाट लगेंगे हमारे? एक किलो के दो बाट लगेंगे। और अगर हमारे पास एक किलो का वजन करना है और ये बाट नहीं है, सिर्फ 500 है, तो कितने लगेंगे? 500 के दो बाट लगेंगे तो एक किलो हो जाएगा। इसी तरह से हमारे पास ये है 200 ग्राम, 100 ग्राम, और भी बाट होते हैं 5 किलोग्राम, 10 किलोग्राम, 50 ग्राम, 25 ग्राम, ये सारे बाट होते हैं। और जब हम लोग जेवर वाले के, जेवर के विक्रेताओं के पास सोने चांदी जो बेचते हैं उनके पास जाते हैं तो उनके पास और छोटे-छोटे बाट होते हैं जो मिलीग्राम और सेंटीग्राम में इस तरह के होते हैं। तो अब हम आइए देखते हैं कि किस तरह से वजन करते हैं। जैसे हमारे पास अभी आधा किलो, अगर आप भी बाजार गए होंगे देखते होंगे, अगर आधा किलो अगर हमें आ, आलू तौलना है तो हम ये से आधा किलो बोलते हैं, यानी किलो का आधा, एक हजार ग्राम का एक किलो हम लोग बोलते हैं, एक हजार ग्राम को एक किलो। तो ये 500 ग्राम है, देखते हैं कैसे तौलते हैं। ये कम है अभी, तो इसमें और आलू डालेंगे। लगभग लगभग ये एक किलो, आधा किलो हो गया है लगभग। इसी तरह से हम अगर मान लीजिए हमें 900 ग्राम है तो क्या करेंगे? हमारे पास तो बाट नहीं है 900 ग्राम का, 900 ग्राम का बाट होता नहीं है, तो क्या करेंगे, इधर हमने चढ़ाया एक किलो और इस तरफ चढ़ा दिया 100 ग्राम, तो अब हो गया 900 ग्राम। अब इसमें अब देखते हैं 900 ग्राम आप कर, वजन करके और लगेगा इसमें, देखिए अभी भी और है, देखिए, ये हमारे लगभग नौ सौ ग्राम आलू हो गए। तो 900 ग्राम हमने कैसे वजन किया? एक किलो इधर चढ़ाया और 100 ग्राम इधर चढ़ाया, यानी एक किलो से 100 ग्राम घट गया तो हमारा 900 ग्राम हो गया। इसी तरह से हम और भी वस्तुओं को तौलते हैं। हालांकि 900 आलू तौलने में 900 ग्राम का प्रयोग प्राय नहीं होता है, लेकिन अगर हम दूसरी वस्तुएं, चीनी है या चाय पत्ती है, इस तरह की चीज़ों को वजन करेंगे तो वहाँ 900 ग्राम, 800 ग्राम इत्यादि वजन करना पड़ता है। तो इसी तरह से हम करते हैं। अगर हमें 900 ग्राम का वजन करना है, 900 ग्राम अगर हमें कोई भी वस्तु का, मान लीजिए चीनी है, चाय है, वजन करना है तो हम क्या करेंगे, एक किलोग्राम लेंगे, एक किलोग्राम का आ, बाट लेंगे और फिर इसमें से 100 ग्राम का बाट घटा देंगे। यानी एक पलड़े में हम एक किलोग्राम रखेंगे और दूसरे पलड़े में जिसमें चीनी रख रहे हैं 900 ग्राम तौलने के लिए, वहां 100 ग्राम चढ़ा देंगे, तो हमारा ये हो जाएगा। तो इस तरह से हम वस्तुओं का वजन करते हैं। आशा है कि आज जो हमने चर्चा की वो आपको समझ में आ गया होगा। अब अगली कक्षा में हम इससे संबंधित अन्य प्रश्नों को हल करेंगे। धन्यवाद।